आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि आज शिक्षक पात्रता परीक्षा पास कर चुके उम्मीदवार प्रदर्शन करने वाले हैं और ये एक धरना प्रदर्शन है। और इसमें आपको एक न्यूज़ और मैं इंपॉर्टेंट न्यूज़ डिस्कस करने वाला हूँ, जिसमें ये देखिए यहाँ पर न्यूज़ है कि डेढ़ घंटे तीन विशेषज्ञ एक साथ प्रदेश के चौदह हज़ार शिक्षकों को देंगे ट्रेनिंग। और ये आज के दिन ही हो रहा है। यहाँ पर मुख्यमंत्री जी इसमें शामिल हो रहे हैं और इन्होंने ऐसा बोला है कि नियुक्ति पत्र देकर इनकी विदा करेंगे। ठीक है, तो अभी थोड़ा देख लेते हैं। देखिए यहाँ पे ये जो आंदोलन हो रहा है इसका सभी लोग जिन्होंने 2018 में परीक्षा दी है, इसके अलावा थर्ड ग्रेड की जो परीक्षा अभी दे चुके हैं, अभी रिजल्ट आया है, और फर्स्ट ग्रेड की जो परीक्षा दे चुके हैं। देखिए आपको पता है कि अभी फर्स्ट काउंसलिंग हुई थी और इसके बाद सेकेंड काउंसलिंग में भी वापस इन्होंने उन्हीं बच्चों के नाम रिपीट करें हैं जिनके फर्स्ट काउंसलिंग में नाम थे। तो देखिए कहीं ना कहीं ये जो यहाँ पर देखें तो अव्यवस्थाएं यहाँ पर बनी हुई हैं, जिसकी वजह से अभी जो उम्मीदवार जो पास कर चुके हैं वो तक परेशान हो रहे हैं। तो देखिए कहीं ना कहीं सब लोगों को इसका यहाँ पर सपोर्ट करना चाहिए इस आंदोलन का। और यहाँ पर न्यूज़ ये है कि शिक्षक पात्रता परीक्षा पास कर चुके नियुक्ति का इंतजार कर रहे कई उम्मीदवार राजधानी में रविवार को इकट्ठा होंगे, भेल दशहरा मैदान के आसपास प्रदर्शन करेंगे। तो देखिए ये बहुत इंपॉर्टेंट आंदोलन हो जाता है सभी जिन्होंने यहाँ पर परीक्षा दी थी 2018 में वर्ग एक वर्ग दो की और जिनका रिजल्ट अभी थर्ड ग्रेड का आया है उन सभी के लिए। देखिए अगर आप सभी इसमें आंदोलन में पार्टिसिपेट करते हो तो कहीं ना कहीं सरकार तक ये बात पहुंचेगी और इसका सभी सपोर्ट भी करेंगे। ठीक है, तो देखिए भेल दशहरा मैदान के आसपास प्रदर्शन करेंगे। शिक्षक पात्रता परीक्षा अभ्यर्थी संघ के प्रदेश संयोजक रणजीत गौर ने बताया कि सभी कैटेगरी के चयनित शिक्षकों को नियुक्ति मिल रही है, लेकिन हमारी सुनवाई नहीं हो रही। हम सेकेंड काउंसलिंग की मांग कर रहे हैं। प्रदेश में शिक्षकों के सैकड़ों पद खाली होने के बावजूद भर्ती नहीं की जा रही। देखिए अगर ऐसा हुआ कि वापस से फर्स्ट काउंसलिंग के नाम इन्होंने दोबारा यहाँ पर रिपीट करते हैं तो मुझे नहीं लगता कि कोई मतलब भी है सेकंड काउंसलिंग का। तो यहाँ पर अगर सभी लोग इसका सपोर्ट करते हैं तो मुझे लगता है कहीं ना कहीं पद वृद्धि होगी और साथ में अगर नाम रिपीट ना हो तो नीचे वाले जितने बच्चे जिनकी रैंक अभी आ, थोड़ा सा ज़्यादा आई थी, जिसकी वजह से कहीं ना कहीं वो रह गए थे, उनका सिलेक्शन भी हो जाएगा। तो देखिए यहाँ पर सब लोग सपोर्ट करें और वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक और शेयर जरूर करना। Thank you very much.